कि वापिस पूछा कॉंग्रेस अध्यक्ष ने और यह लाजबी प्रश्ण हम सब पूछेंगे कि अगर इतनी दो चीज़े कहिए जैत्रीजी ने और सरकार ने बार बार कि हमको तुरंत जरुत थी अर्जेंट नीड भी और आप लोग इसे राष्ट सुरक्षा की अवेलना कर यानि कॉंग्रेस और दूसरा कि यह आप से हमने सस्ती ली कभी कहते हैं 20% सस्ती ली कभी कहते हैं 9% सस्ती ली यह आपको याद है तो कॉंग्रेस अध्यक्ष ने कहा है अब प्रश्टों में हमने पूछाए जब जवाब नहीं आया कभी कि अगर इतनी सस्ती थी तो आपने 126 से 36 क्योंकि सस्ती चीज को 36 लेंगे और मेहंगी चीज को 126 लेंगे आप और दूसरा कि इतनी जरूरत थी जल्दी थी तो जो करार नामे में लिखा था कि 2019 से डिलिवरी शुरू हो जाएंगी उसको तो स्क्रैप किया आपने 2012 के करार नामे को और 2022 से अब शुरू हो रही आपकी डिलिवरी तो दो तथे हैं जल्दी तुरंथ अर्जनसी और बहुत ज़्यादा कम कीमत दोनों का आपने परदाफाश देखा पांचवा बिंदू और ये सब बिंदू हमने और इसमें से कई बिंदूओं को मानने होते हैं तो यही कर सकते हैं कि आप जवाब देंगे इतिहास की लेक्चर देगे पांचवा बिंदू जो उठाया था कि ट्रांस्फर अब टेक्नोलोजी का हमने आपको तित्थि दियें डेट्स दियें किस तारीख को कुछ दिन पहले डिल के H.A.L. से बातचीत पक्की हो गई थी हमारे दस्तावेज में लिखा है कि H.A.L. को सरफ ट्रांस्फर टेक्नोलोजी के आधार पे मिलेगा लिखा है यह अचानक ट्रांस्फर टेक्नोलोजी बदला कैसे कोई उत्तर नहीं मैं उत्तर देता हूं आपको जो तर सरकार नहीं दे रही है नहीं दे सकती इसलिए बदला कि अगर आप ट्रांस्फर टेक्नोलोजी हटा देंगे तो इमीजेटली रेफेल L2 से L1 बन जाता है यह बात है L2 to L1 नहीं अगर आप ट्रांस्फर टेक्नोलोजी को नहीं, if the transfer technology is forgone, then Rafale will change from L2 to L1 Eurofighter ने लिख के दिया है सरकार को कि हम 20% कम में देंगे सब कुछ के साथ तो अगर इतना ही था तो आप T.O.T. कैसे भूल गए T.O.T. इसलिए भूले कि जिसको मिला है, offset contract उसने कभी कागेज़ वाली हवाईज भी नहीं उड़ाई या इसलिए भूले कि जितनी भी आज हवाईज़ें उड़ती हैं देश में सब H.A.L. के साथ या संबंग में या technology transfer या collaboration के साथ बनी हैं, चाहे सुखोई चाहे ले लीजे, चाहे तेजस ले लीजे, चाहे कोई भी ले लीजे, पॉइंट टू बिलियन योरो सिक्स्टी टू थाउजन करोड बेंच्बार्क प्राइस कैसे बढ़ी क्यों बढ़ी और क्या उन फाइलों में लिखा नहीं है इस बेंच्बार्क प्राइस को बढ़ाने के ऊपर आपत्ति और विरोध रक्षा मंत्रा लेका वड़ा सीधा प्र और वहां से पहुँच गई बहां से रदार कमसे हम उत्तर तो दीजे जेपीस ही नहीं करिये कुछ उत्तर तो दीजे So friends, this is the true story. Each of the five points raised yesterday and the additional points I have made today, raised by us at several times in particular by the Congress President, have been met by spin doctoring, taking you on a history seminar class, avoiding specifics, giving no answers. That is because the so-called exam warrior of the man ki baat, who likes to preach and write booklets on exams, has not flunked his exam, he has run away from taking the exam. The direct challenge thrown for a debate, he has gone fur, the Chaukidar has become fur. He has, the finance minister has become not the defence minister but the defensive minister for the government of India, for the prime minister. He has in that process debased the dignity of his office. These are manufactured lies and I will give you six quick examples in English which I have given you in Hindi. Example number one, he admits that the total cost for 36 is 58,000 crores. A second class student can divide and do arithmetic, 58,000 divided by 36 is 16,11 crores. The exact figure. What is this secrecy about the price? You have admitted the price now Mr. Finance Minister without quite knowing it because truth has a very strange way of coming out of the woodwork. Two, whenever we corner you on the price, Mr. Finance Minister, Mr. Government, Mr. Prime Minister, you say, oh, the UPA was buying a toy airplane, a bear aircraft. We were giving you a fully loaded supersonic tank. Well, the fully loaded tank, I want, as the Congress President has shown, by reading from a document, 2007 RFP, request for proposal as you know, starts a tender, starts the bid. It says, we are buying a fully loaded plane with avionics, India specific enhancements and weaponry. Fraud number two, lie number two. Three, Supreme Court, I have given you myself from this podium four paras, I will not repeat it. My briefing about two weeks ago has got the paras quoted for you. Supreme Court says time and again, we are not entering in, we are not equipped to deal with such judicial review of nitty gritty. We are looking at a broad picture. Number two, did the Supreme Court say, please don't have a JPC? We are impinging upon parliamentary rights to have a JPC. Again, spin doctrine. Supreme Court has decided everything. Therefore, I, the Finance Minister, don't need to defend anything. Number four, two other arguments are trotted out by the government, by the Prime Minister, by the Finance Minister. One urgent need, these are his words, not my words. And therefore, you, Mr. Singhvi, your party is neglecting national security because of urgent need. Second, much cheaper. Sometimes he says 20% cheaper, sometimes he says 9% cheaper. Well, if it's so urgent, our Karar Nama, which was not finally executed, provided for delivery starting 2019. The present one starts, not completes, delivery from 2022. By which time of course, Mr. Modi would have gone home, having made all his false promises. Then, if it is so cheap, have you ever heard of 36 aircraft being bought so cheap, that the amount is reduced from 126 to 36? Bhai, kiemat kam hai toh aap quantity badaayenge ya kam kareenge. Yeh maine naya ganit aur kaanun kahi sikha nahi. Lastly, transfer of technology. We have given you details till one week before Mr. Modi's visit, how Eric Trapier was visiting Bangalore. And HAL always gets a contract with the transfer of technology, which is good for India. How it changed, when it changed, why it changed? Please tell us, Mr. Modi. Please tell us, Mr. Government, Mr. Finance Minister. Did it change, because T.O.T. would not have allowed you to help your very special blue-eyed boyfriend, corporate friend, with a 30,000 crore contract, plus a huge life cycle maintenance contract? Or did the T.O.T. change, because it is much easier to deal with private persons and to deprive your own baby, HAL? All aircraft in this country have an HAL connection, every aircraft. And all that that corporate has flown is not even paper planes. Well, those are questions. And last but not the least, benchmark price increased from 39,422 crore Indian rupees to 62,166 crore Indian rupees. That is just under double. This benchmark price increased. Have you given us any explanation? Forget the JPC. Give us some explanation. And I am putting a direct question to you, sir. Did the Defence Ministry object on the file to this benchmark price increase by double? And if it did, are these the files hidden in Mr. Parikar's bedroom? Are these the files which you are scared the JPC will look into? तो, तो तो, रफैल घोटाले की खुली छूट, और अब रफैल घोटाले की खुली छूट से चलते हैं, बैंक लूटसे भरोसा तोटु. आपको कितने लेक्चर दिये गए हैं पिछले कुछ महीनों में विशेश रूप से आर्थिक विवस्ता पे अब मैं एक बहुत अचंबे की बात बोलने वारा हूँ बहुत सरल बात पिछले तीन दिनों में 72 घंटों में तीन सरकारी रिपोर्ट्स प्रकाशित हुई है क्या हमारे प्रकर मुखर पधानमंत्री जो पूरे अखिल भारतिय देश में लेक्चर दे रहे हैं कृपया बताएंगे कि इस गनित का क्या उत्तर है गनित नमबर एक RBI की रिपोर्ट साड़े तीन दिन पहले बैंक फ्रॉड्स हैव इंक्रीज इन वन इयर बाई 72 परसेंट एक साल में यानि 16-17 से लेके 17-18 RBI कह रहा है मैं नहीं कह रहा हूँ अब आप वापिस गवर्न बदलेंगे क्या दूसरी रिपोर्ट पिछले तीन दिन की बात है मुद्रा लोन आपने नोटिस किया है आज कल पधान मंत्री वित्त मंत्री जन धन की बात नहीं करते मुद्रा की बात भी बहुत कम करते है कुछ महीने पहले कहते थे कि पूरा एंप्लॉइमेंट रोजगार प्रॉब्लम इस देश की खतम हो गई क्योंकि मुद्रा लोन से सब रोजगार हो गया हर मुद्रा लोन एक रुपया दिया तो एक रोजगार बन गया अब वो मुद्रा लोन पे सरकार की रिपोर्ट है हमारी नहीं कुछ भी कि NPAs सिरफ मुद्रा लोन के डबल हुए है 2016-17-17-18 में एक परश में इस तरह की खबरे देखने के लिए आप हमारी चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए और नौटिफिकेशन बिल आन कीजिए धन्यवाद